हांजी, ready, start दस में पाथशा साहिव शिरी गूरु गोविंद सेंग जीदा जन्म दिहाडा, आज देशां देशां विच शर्दाथे उत्षा नाल मनाया जा रेहा है डेंडी इतिहास दासदा है के शिरी गुरु गोविंद सेंग जीदा जीवन काल कोई बहुता लंबा नहीं सी डंडी प्रांतु ओ कटनामा नाल परपूर सी जिस्तों पता लागदा है के मनुखता दी सेवा अते जवर खिलाफ उन्नाने किन्नी कालना काली होवेगी डंडी नेकीनू बचाउना ते बदीनू नस्ट कारना उन्ना दे जीवन दा असल मनोर्थ सी डंडी इस मनोर्थ दी प्राप्ती लई उन्नाने अपना सर्वांस तक बार देत्ता डंडी उन्ना दा जन्म नौमी पात्षाही श्री गुरु तेग बहादर साहिब दे ग्रै विखे माता गुजर कौर जी दी कुखों पांच जन्बरी सन 1666 इसवी वेच शहर पटना साहिब विखे होया डंडी गुरु जी दे माता पिता ने आपनू चंगी विद्या सिखोन दे नाल नाल शाष्तर विद्यातों वी जानू करवाया डंडी गुरु जी नू फोजी विद्या दे नाल नाल संस्कृत ते फार्सी वी पड़ाई गई डंडी गुरु साहिब नाल महान बिद्वान लेखक कवी अते दीन दुखियां दी वाँ फाडनवाले महान इनकलाबी गुरु होय हान डंडी गुरु साहिब नू अपने जीवन काल दुरान जेकर जंगावी लड़निया पज्या ता ओवी उन्नाने लोक हित्ता दी खातर ही लड़ियां डंडी पैरा जंगा लड़के गुरु साहिब दा मकसद कोई गद्धी हत्याउना नहीं सी ओता चौंदे सान के राजे गद्धियां ते अजेहे होने चाही देहान जो इमानदारी नाल इनसाफ देन डंडी मानवी अते परशाश की गुण गुरु साहिब अंदर बजपन वेच ही मजूद सान डंडी इसदी जोंदी जागदी उदारन है कश्मीरी पंडता दा जलमतों तंग आके गुरु साहिब दे पिता कोल मदद लई आउना ते गुरु जी दा अपने पितानु करवानी देन लई उन्ना नाल तोरना डंडी इस तों साभ पता लगदा है के उन्ना दा हिर्दा किन्ना विशाल सी डंडी दर्दमंदा लई किन्ना दर्द सी उन्ना दे दिल वेच डंडी पैरा उन्ना दी पगोलक सूज बूज दा पता इस गल तोंवी लगदा है के सन 1685 दे शुरू वेच राजे ने गुरू साहिब नू अपनी रियासत वेच ओन दी आर्ज कीती डंडी इसते गुरू साहिब ने रियासत दा दौरा कीता ते द्रया जमना दे कंडे पौंटा साहिब वाली जगाते एक नमा नगर बसोन दा फैंसला कीता डंडी पौंटा साहिब दी नी गुरू जी ने आपरकवाई डंडी इसतों वाद गुरू साहिब अगले तन साल पौंटा साहिब विखे ठेहरे डेंडी पॉंटा साहिब वेच्च हाजर सिखा नाल विचार करके गुरू साहिब ने चक नान की जान दा फैंसला कार लिया डेंडी आप स्ताई अक्तूबर सोला सो ठासी बाले देन पॉंटा साहिब तों चाल के कीरतन पुर हुंदे होए नवंबर मही ने दे आद वेच्च चाक नान की पॉंचे डेंडी पैरा गुरू साहिब ने हाक ते साचले पहली लडाई पॉंटा साहिब तों शे मील दूर उत्तरवाल पंगानी दे स्थान ते सामत सोला सो ठासी इस बी वेच लड़ी डेंडी इस तों वाद कई वर्यां तक शान्ती बनी रही डेंडी स्टॉप